फ्रेंड्स, हम सभी मिडिल क्लास हाउस वाइफ का ये प्रॉब्लम है कि हम घर भी ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं और खर्च भी नहीं करना चाहते हैं, हमारा पैसा भी बचे और हमारा घर और किचन भी एकदम से ऑर्गेनाइज रहे। तो आज मैं कुछ ऐसे ही आइडियाज आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि जिसमें कि पैसा आपका बिल्कुल भी नहीं खर्च होगा और उसके बदले आप ढेर सारे पैसे बचत भी कर लेंगे और आपका किचन भी एकदम से ऑर्गेनाइज हो जाएगा। तो ऐसे ही कुछ आइडियाज आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये आइडियाज पसंद आएंगे और अगर ये आपको पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, न्यू व्यूअर लाइक कीजिएगा। Hey friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, ये है मेरा एक फेस वॉश का डब्बा। इसका रैपर मैंने निकाल लिया है और अब इसके ऊपर इस तरीके का जो स्टिकर आता है ना, इसको बीच में से कट करके लगा देंगे इसके ऊपर। ये देखिए, इतना सा पार्ट कट किया है मैंने, बस इसका ऊपर से ये पेज निकालेंगे और इसको स्टिक कर देंगे इस डब्बे के ऊपर। हमारे घर में बहुत सारा सामान ऐसा होता है ना फ्रेंड, जिसको हम कबाड़ समझ के बाहर फेंक देते हैं, पर उसको थोड़ा सा रीयूज़ कर लेना तो आपका बहुत सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो ये देखिए, मैंने इस डब्बे के ऊपर इसको स्टिक कर लिया है और इसके ऊपर मैं यहाँ पे स्टिक करूँगी ये गोल्डन पट्टी। ये हाफ इंची चौड़ी पट्टी आती है, इसको इसके ऊपर स्टिक कर दूँगी। तो ये देखिए, दोनों ऊपर नीचे दोनों तरफ मैंने स्टिक किया। आप चाहे तो ऐसे भी इस डब्बे को यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा पेंट वेंट कर लें, वैसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ये पेपर और ये पट्टी इसके ऊपर स्टिक कर ली थी और ये देखिए कितना सुंदर सा हमारा एक हैंड वॉश का बोतल बनके तैयार हो गया है। इसके अंदर डालेंगे हैंड वॉश को। तो देखिए, भर दिया है बोतल मैंने यहाँ पे। अब मैं आपको एक और टिप्स यहाँ पे शेयर कर रही हूँ। देखिए, ये ना कोई भी लिक्विड हो ना, हैंड वॉश हो या बर्तन धोने वाला लिक्विड हो, बहुत ही गाढ़ा आता है फ्रेंड। और बच्चे जब इससे निकालते हैं ना तो एक बार में बहुत ज़्यादा निकल जाता है और गाढ़ा होने की वजह से बहुत ज़्यादा ये खर्च हो जाता है। तो आप ना इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स कर लीजिए। कोई भी लिक्विड यूज़ करते हैं ना, जैसे हैंड वॉश हो या बर्तन धोने वाला लिक्विड सोप हो, उसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करके इसको थोड़ा सा पतला कर लीजिए आप। फिर इसको अच्छे से मिक्स करके हिला डुला के मिक्स कर लिया फ्रेंड। तो देखिए, ये हमारा लिक्विड बन गया पूरा बोतल भर के। और ये देखिए कितना सुंदर भी लग रहा है बोतल। और ये हैंड वॉश में भी कोई मुश्किल नहीं है फ्रेंड, थोड़ा सा पतला होता है लेकिन खर्च कम होगा आपका। तो इस तरीके से भी आप पैसे बचा सकते हैं। डब्बा भी फ्री में बन गया और लिक्विड भी आपका इस तरीके से कम खर्च होगा। देखिए, हाथ अच्छे से साफ हो जाता है। तो आप ये वाला आइडिया ज़रूर आजमा के देखिएगा। कोई भी लिक्विड में थोड़ा सा पानी, ज़्यादा हाफ एंड हाफ नहीं करना है, थोड़ा सा मिलाना है। नेक्स्ट आइडिया है फ्रेंड, ये है मेरे सॉस का एक बोतल। तो इसका रैपिंग पेपर निकाल लेना है। तो देखिए, ये रैपिंग पेपर नहीं निकल रहा है, तो इसका मैं एक आइडिया बताती हूँ। थोड़ा सा पानी को गर्म कर लेना है, गुनगुना ही गर्म करना है फ्रेंड, ज़्यादा गर्म में तो कांच टूट जाएगा। तो आप इसमें डाल के अच्छे से इसको भिगो दें, इस तरफ से उस तरफ से अच्छे से भिगो दिया। पानी ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मैं फिर से बोल रही हूँ।
और इसको अच्छे से भिगोने के बाद जब आप इसको साफ़ करेंगे ना तो ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तो देखिए ये मेरा बोतल क्लीन हो गया। अब एक कोई नुकीली चीज़ को गर्म करके इसमें होल कर लेंगे। एक होल थोड़ा सा बड़ा करना है फ्रेंड, देखिए मैंने कर लिया है होल, और दूसरा होल उससे थोड़ा सा छोटा करेंगे। तो दोनों होल हो गया है फ्रेंड। देखिए आपको दिख रहा होगा कि दो होल कर लिया है मैंने इसके ऊपर। अब क्या करेंगे, इस तरीके का जो स्ट्रॉ होता है या कोई भी आपके पास पाइप हो वो थोड़ा सा कट करके ले लेंगे और बड़े वाले होल में उसको अच्छे से फिक्स कर देंगे। लगा दिया है मैंने ये पाइप। अब इसको फिक्स करने के लिए कोई भी ग्लू का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ग्लू से उसको अच्छे से चिपका दिया है, तो ये फिक्स हो गया है फ्रेंड। अब हम इसमें एक स्टिकर लगाएंगे। तो मैंने इसके ऊपर एक पेपर लगाया इस तरीके से, पेपर का कट करके, और ग्लू से चिपकाने के बाद जो है ना इसके ऊपर लिख लेंगे ऑयल। ये मैंने बनाया है ऑयल के लिए बोतल, तो आप इस पर ऑयल लिख लीजिए, थोड़ा सा सुंदर लगेगा। अच्छे से मोटा करके लिख दिया मैंने इसको, और फिर इसके ऊपर टेप लगा देंगे, क्योंकि ये इसका पेपर का है ना फ्रेंड ये स्टिकर, तो निकल जाएगा ऑयल से। अच्छे से टेप लगा दिया है इसके ऊपर ताकि ये ख़राब ना हो जल्दी। अब इसके अंदर हम रिफ़िल कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके अंदर तेल को रिफ़िल कर लिया है और एक एक्स्ट्रा जो होल है ना उसके वजह से ये ऑयल अच्छे से निकलेगा। तो देखिए मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ कितना आसान तरीके से ये ऑयल निकल रहा है। तो कितना आसान तरीके से आपने बोतल बना लिया फ्रेंड। तो यहाँ पे मैंने दो बोतल बनाया था, एक में मैंने सरसों तेल रखा, एक में मीठा तेल रखा, और आप देख सकते हैं फ्री में ही मेरा दोनों तेल का बोतल बनके तैयार हो गया है। तो इस तरीके का आइडिया छोटा छोटा लगा के आप बहुत सारी चीज़ें घर में बना सकते हैं। नेक्स्ट आइडिया है फ्रेंड, ये देखिए ये ना 1 लीटर वाला शहद का बोतल है। तो इसके ऊपर भी मैं वही स्टिकर का ना दो पार्ट चौकोर चौकोर काट के लगाऊंगी अलग अलग करके। तो ये देखिए बस इसको स्टिकर को निकालना है और इसको इसके ऊपर चिपका देना है। तो मैंने दोनों साइड एक एक स्टिकर चिपका दिया था। तो ये देखिए दोनों साइड स्टिकर चिपक गया है। अब एक इस तरीके का जो जूट का रस्सी होता है ना ये लूँगी और इसके ऊपर थोड़ा सा इस तरीके से लपेट के दो गांठ लगा दूंगी और फिर इसको थोड़ा सा कट कर दूंगी, एक को बड़ा एक को छोटा, और इसको खोल दूंगी इसका रस्सी। देखिए हमारा ऑर्गेनाइज़र बनके तैयार हो गया है फ्री में ही। अब आप इसके अंदर अपने स्पैचुला हैं या चम्मच है, जो भी आप इसके अंदर रखना चाहे आराम से इसके अंदर ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं और देखने में भी सुंदर लगता है फ्रेंड। थोड़ा सा डेकोरेट कर दिया तो देखिए किचन भी आपका सुंदर लगेगा और आपका सामान भी फ्री में ही ऑर्गेनाइज हो गया बिना कोई ऑर्गेनाइज़र खरीदे ही। बहुत सारे किचन में ऐसे सामान होते हैं फ्रेंड जो कि हम फेंकने के बजाय उसको आप रीयूज़ कीजिए और अपने किचन को डेकोरेट कीजिए, ऑर्गेनाइज कीजिए। नेक्स्ट आइडिया है फ्रेंड, देखिए जैसे हम अगरबत्ती वगैरह जलाते हैं ना तो वहाँ पर का एरिया एकदम से गंदा हो जाता है उसका राख गिर के। तो ये जो बोतल का ढक्कन बचा ना मेरे पास ये शहद वाले का, उसके अंदर आप इस तरीके से अगरबत्ती के स्टैंड को रख के अगरबत्ती जला सकते हैं। तो सारा राख उसी के अंदर गिरेगा, बाहर का एरिया आपका एकदम से नीट एंड क्लीन रहेगा।
नेक्स्ट आइडिया है फ्रेंड, ये देखिए चॉकलेट का रैपर था जिसके अंदर चॉकलेट आया था, तो चॉकलेट तो ख़त्म हो गया, रैपर मैंने नहीं फेंका। फिर मैंने एक इस तरीके का प्लास्टिक का डब्बा लिया और उसके साइज़ का कट करके उस चॉकलेट के रैपर को कट कर लिया और इसके अंदर फिक्स कर दूंगी। अब इसके अंदर मैं अपने अंडे वगैरह को रखूँगी। आप देखिए कितना अच्छे से हमारा अंडे का डब्बा बनके तैयार हो गया फ्री में ही। यहाँ पर तो ये फ्रेंड ख़रीदा हुआ प्लास्टिक का डब्बा, आप चाहें तो कोई भी फूड कंटेनर का यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसको ढक्कन लगा करके फ्रिज के अंदर रख सकते हैं आराम से। और जब आप इसको ढक्कन लगा के फ्रिज के अंदर इस तरीके से रखते हैं ना फ्रेंड, तो ये बहुत स्पेस सेविंग हो जाता है। इसके ऊपर दूसरा डब्बा रख लीजिए, क्योंकि अगर और किसी चीज़ में आप अंडे रखते हैं ना तो उसके ऊपर आप नहीं रखते हैं कोई सामान। इस तरीके से आपका पूरा एरिया भी वहाँ पे स्पेस सेव हो जाता है। नेक्स्ट आइडिया फ्रेंड, ये भी एक फूड कंटेनर है। तो इसके अंदर जो है ना, मैंने ये छोटे छोटे दो डब्बे थे, एक चॉकलेट का था और एक चीज़ का था। इसको मैं इसके अंदर फिक्स करूंगी। ये नहीं फिक्स हो रहा था, थोड़ा सा इसका ऊपर वाला पार्ट कट करके इसको लगाऊंगी। तो ये देखिए अच्छे से ये फिक्स हो गया है। तो ये मेरा दो पार्टीशन वाला डब्बा बन गया। तो अब एक में मैंने नींबू रख दिया, एक में मिर्ची रख दिया। तो ये भी एक अच्छा सा ऑर्गेनाइजर बन के मेरा रेडी हो गया है फ्री में ही। अब आप इसको अपने फ्रिज में रख लीजिए। ये भी वो सेम है कि आप ढक्कन लगा के कोई भी चीज़ को फ्रिज में रखते हैं ना, तो आपका वो सामान भी अच्छा रहता है, जल्दी ख़राब नहीं होता और स्पेस भी बहुत सारा आपके पास बच जाता है। एक डब्बे के ऊपर एक डब्बा रख लीजिए और आपका स्पेस बहुत सारा बच जाएगा। नेक्स्ट आइडिया फ्रेंड, इस तरीके का प्लास्टिक का बहुत सारा कंटेनर हमारे पास होता है पुराना वाला। तो ये देखिए मेरे पास ना एक ये पुराना वाला डब्बा था, तो इसको मैं कहाँ यूज़ करूँगी। तो आप देखिए इसके अंदर ना जो बोतल इधर उधर हमारा पड़ा रहता है, पानी का खाली बोतल, उसको इसके अंदर ऑर्गेनाइज करके रखूँगी तो अच्छे से ऑर्गेनाइज भी हो जाएगा, स्पेस भी बचेगा। और ये जब इस तरीके से आप बोतल रखते हैं ना तो आपको क्लीनिंग में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। बस इस डब्बे को हटाइए और उस एरिया को क्लीन कर लीजिए, तो हमें ज़्यादा झंझट नहीं होता है कि सारे एक एक बोतल को हटाना है और क्लीन करना है। तो इस तरीके से आसानी से क्लीनिंग भी होगी और आपका स्पेस भी बच जाएगा वहाँ पे। और पैसा तो देखा आपने कुछ नहीं लगा, घर में ही पड़े हुए डब्बे को आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आप कार्डबोर्ड का डब्बा भी इसकी जगह यूज़ कर सकते हैं, जो आपके घर में वेस्ट डब्बा आता है ना वो। अब जो उसका डब्बा का ढक्कन बचा ना फ्रेंड, उसके ऊपर भी मैं सारे मसाले, जो गरम मसाले वगैरह मैं बाहर रखती हूँ ना डेली यूज़ वाले, उसको रख दिया मैंने ऑर्गेनाइज करके। तो आप देखिए फ्री में ही ये भी मेरा ऑर्गेनाइज़र बन के तैयार हो गया था और कोई खर्च नहीं, उसका ढक्कन और डब्बा दोनों में से ही दो ऑर्गेनाइज़र बन गया। तो इस तरीके से आप चीज़ों को ऑर्गेनाइज करके रखेंगे तो आपका किचन भी सुंदर लगेगा फ्रेंड, और आपके पैसे भी बचेंगे, कोई ऑर्गेनाइज़र का तो खर्च है ही नहीं। नेक्स्ट आइडिया फ्रेंड, देखिए इस तरीके का हम किचन में ऑर्गेनाइजर यूज़ करते हैं। तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, टिश्यू पेपर रखते हैं। मैं टिश्यू पेपर नहीं डालती, मैं इस तरीके का कोई भी कपड़ा, मेरे पास इस तरीके का मोटा कपड़ा था तो उसको इसके साइज का काट के मैं इसके अंदर रखती हूँ फ्रेंड।
टिश्यू पेपर रखने से क्या होता है ना कि आप बार बार टिश्यू पेपर रखें, वो गंदा होता है, टिश्यू पेपर को फेंक देते हैं तो बहुत सारा पैसा हमारा उसमें भी जाता है। तो आप इस तरीके के घर में रखे हुए पुराने कपड़े का यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपका पैसा भी बचे टिश्यू पेपर वाला और आपका काम भी आसानी से हो जाए। तो देखिए ये भी आपका एक मनी सेविंग आइडिया है। जैसे मैं फ्रूट बास्केट में भी ना फ्रेंड देखिए न्यूज़पेपर डाल के फ्रूट रखती हूँ, इसमें भी टिश्यू पेपर का यूज़ नहीं करती हूँ मैं, घर में जो न्यूज़पेपर आता है ना उसका यूज़ करती हूँ। नेक्स्ट आइडिया फ्रेंड, इस तरीके के पुराने टी शर्ट या पजामी पैंट हमारे पास होते ही होते हैं, जो कि कहीं से कटे फटे हैं, किसी को दे नहीं सकते, फटा हुआ चीज़ तो किसको देंगे फ्रेंड। तो जो वैसे वाले होते हैं ना उसको मैं ना छोटे छोटे पीसेस में इस तरीके से कट कर लेती हूँ। पुराने टी शर्ट हो बच्चे के या अपने लेगिंग्स वगैरह हो, सॉफ्ट कपड़ा जो होता है ना उसको, और फिर इसको छोटे छोटे पीस में करके के बाद इसको फोल्ड करके अच्छे से एक जगह पे ऑर्गेनाइज करके रख देती हूँ। इस तरीके से देखिए मैंने सबको फोल्ड कर लिया। अब इस तरीके के जार में मैं रखती हूँ फ्रेंड, आप चाहे तो किसी भी डब्बे में या कार्डबोर्ड के डब्बे में छोटे छोटे में इसको ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। अब अगर आपका किचन में कहीं पे ऑयल गिर गया, कोई ऐसा चीज़ गिर गया जिससे कि आप पोछा से साफ़ करते हैं ना तो उसको धोने की परेशानी होती है, तो आप क्या करते हैं टिश्यू पेपर का यूज़ करते हैं। तो आप टिश्यू की जगह पे इस कपड़े का यूज़ करके उसको फेंक सकते हैं। पुराना कपड़ा है तो बस एक बार क्लीन किया और उसको फेंक दिया। तो इस तरीके से आप मनी सेविंग कर सकते हैं और आपका एक रुपया भी खर्च नहीं होता है फ्रेंड, और आपका घर भी साफ़ हो जाता है चीज़ें। नेक्स्ट आइडिया फ्रेंड, अगर आपको टिश्यू पेपर यूज़ करना ही करना है तो आप इस तरीके का टिश्यू पेपर यूज़ कर सकते हैं। ये वॉशेबल होता है फ्रेंड, इसको आराम से आप यूज़ करने के बाद जो है ना वॉश कर सकते हैं। ये एक टिश्यू पेपर आप 3 से 4 बार वॉश करके यूज़ कर सकते हैं। बस गंदा हो जाए थोड़ा सा इसमें लिक्विड कोई भी डालिए, साबुन लगाइए और इसको धो करके सूखने के लिए आप डाल दीजिए। ये सूखने के बाद फिर से आपका रीयूज़ हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने इसको सूखने के लिए डाल दिया है, फिर से इसको रीयूज़ कर लूँगी मैं जब ये सूख जाएगा तो। तो फ्रेंड ये देखिए कमाल का आइडिया था ना सारा का सारा। तो आप ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट्स बॉक्स में कि कौन सा आइडिया आपको सबसे अच्छा लगा, कौन सा आइडिया आपको लगा कि इससे आप पैसे बचत कर सकते हैं। और अगर आप लोग को ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ न्यू व्यूअर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा एंड दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा। मैं ऐसे ही होम ऑर्गेनाइजेशन के वीडियो बनाती हूँ।